अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है Jahangir और आप देख रहे हैं electrical tricks. तो दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है कि हम अपने सीलिंग फ़ैन, जो छत वाला पंखा होता है या कोई भी किसी भी किस्म का फ़ैन हो, हम उसमें इस तरीके का dimmer किस तरह लगा सकते हैं जिससे हम स्विच को, जिससे हम अपने फ़ैन को कंट्रोल कर सकें उसकी स्पीड को। तो आइए इसकी wiring किस तरह होती है हम देखते हैं। उसके लिए हम इस तरह का एक switch भी इस्तेमाल करेंगे और एक dimmer भी इस्तेमाल करेंगे। अच्छा, ये switch और dimmer इस तरह बोर्ड में लगे हुए होते हैं और एक हमारे में इस तरह एक वायर कनेक्ट हुई हुई होती है तमाम switch में जिस जिसमें हमारा फेज़ मौजूद होता है। तो अब हम इसको ओपन करके देख रहे हैं ताकि आसानी से समझ में आ सके बात। तो हमने इसमें बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना, हमने समझने के लिए क्या करना है। सबसे पहले जो हमारी इनकमिंग फेज़ की वायर होगी वो मैं इस switch में लगा देता हूँ। ये वायर मैंने इसमें switch में लगा दी। अब जो switch का दूसरा वाला टर्मिनल होगा, जो इसका आउटपुट होगा, किसी एक में हमने फेज़ लगाना है और किस उसका जो दूसरा वाला होगा उसमें हमने dimmer की एक वायर लगा देनी है। dimmer की भी दो वायर होती हैं, आपको पता है। ये मैं इसमें एक वायर कनेक्ट कर देता हूँ dimmer की दूसरे वाले टर्मिनल में, हमारा जो switch है उसके दूसरे वाले टर्मिनल में। ये हमारा dimmer की एक वायर कनेक्ट हो गई। जो dimmer की हमारे दूसरी वायर है वो सीधी हमारे फ़ैन में चली जाएगी। यहाँ पे फ़ैन की जगह मैंने एक बल्ब का इस्तेमाल किया है। आपने फ़ैन के connection बिल्कुल इसी तरीके से करना है। फ़ैन की भी दो वायर यकीनन आपके पास होंगी और इसी तरीके से उसके connection होंगे। तो इसको ज्वाइन नहीं करता, उसके लिए मैंने एक कनेक्टर का इस्तेमाल किया है। तो ये हो गई हमारी फेस की wiring मुकम्मल। यहाँ पे फेस हमारा switch में आया, switch के आउटपुट से dimmer में, ये dimmer के आउटपुट से हमारा फ़ैन में चला ही है। और जो हमारा न्यूट्रल होगा, न्यूट्रल डायरेक्टली आपको पता है दिया जाता है। और जहाँ आप फ़ैन लगाएंगे, जहाँ पे भी dimmer का connection करेंगे, वहाँ न्यूट्रल डायरेक्टली आपने देना है। और पॉसिबल है न्यूट्रल डायरेक्टली पहुँचा हुआ हो, आपको सिर्फ फेस की wiring करनी पड़े आपको बोर्ड के अंदर। तो ये न्यूट्रल मैंने डायरेक्टली दे दिया है और यहाँ पे हमारी इसकी wiring कंप्लीट हो गई है। इस wiring को आप देख सकते हैं, फेज़ हमारा switch में आया, आउटपुट से dimmer में, dimmer से हमारा फ़ैन में चलाइए, न्यूट्रल हमारा डायरेक्टली फ़ैन में चलाइए। मैं इसको सीधा कर लेता हूँ और इसमें सप्लाई दे के चेक भी कर लेते हैं कि ये हमारा प्रॉपर काम कर रहा है या नहीं। तो ये मैंने सर्किट को सीधा कर दिया, अब मैं इसकी सप्लाई भी दे देता हूँ।
ये मैंने सर्किट को सीधा कर लिया है। अब मैं इसकी सप्लाई दे देता हूँ और ये मैंने इसकी सप्लाई दे दी है। सबसे पहले मैंने इसको क्या करना है, मैं इसके स्विच को ऑन करता हूँ। स्विच मैंने ऑन कर दिया है, यकीनन सप्लाई हमारी dimmer में आ गई है। अब जब मैं dimmer ऑन करता हूँ तो आप देखते हैं कि हमारा बल्ब ऑन हो गया, यानी कि हमारा फ़ैन ऑन हो गया है। अब मैं इसकी अगर स्पीड को कम करता हूँ तो आप देख सकते हैं बल्ब हमारा बल्ब हमारा डिम हो गया। इसी तरीके से हमारा फ़ैन भी डिम हो जाएगा, स्लो हो जाएगा और जब हम उसको बढ़ाना चाहें तो हमारी इसकी स्पीड बढ़ जाएगी और हम उसको स्विच से भी डायरेक्टली ऑन या ऑफ कर सकेंगे। तो इस तरीके से की जाती है फ़ैन के dimmer की wiring. वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अगर चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। शुक्रिया।